हाँ जी, चैप्टर थ्री ऑफ एसएम के अंदर में जो हमने मार्केटिंग स्ट्रेटेजी की बात की थी, उसमें मैन पावर स्ट्रेटेजी की बात की थी, उसमें प्रोडक्शन स्ट्रेटेजी की बात की थी, उसमें से मैन पावर स्ट्रेटेजी के अंदर में सेल्फ मैनेजिंग टीम का एक नया कॉन्सेप्ट आया है न्यू सिलेबस के अंदर में। जितना मुझे याद है हमने इसके बारे में थोड़ी सी बात की हुई है हमारे रेगुलर क्लासरूम में, अगर आपने रेगुलर बैच अटेंड की है, बट मैंने सोचा इसके ऊपर एक वीडियो बनता है एंड मोमेंट पे, ताकि आप इसको देख करके जाओ। ये बेसिकली वो चीज़ है जहां पर मैनेजर सुपरवाइजर की जरूरत नहीं पड़ती है, टीम आपस में ही खुद मैनेज कर लेती है। तो ये कौन से कौन से काम खुद करेगी, एक्टिविटीज खुद कोऑर्डिनेट करेगी, हायरिंग करनी है नए इंसान को लेना है खुद करेगी, ट्रेनिंग देना है खुद दिलवाएगी, काम भी खुद करेगी, रिवॉर्ड किसको करना है नहीं करना है, कितना रिवॉर्ड करना है, बोनस कितना देना है, ये भी खुद डिसाइड करेगी। तो ये कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा ग्लोबली स्प्रेड हो रहा है, इंडिया में भी हो रहा है आजकल। लगभग पांच से पंद्रह लोगों के बीच की जो टीम होती है उसमें ये एंटायर टास्क अंडरटेक कर सकते हैं, खुद ही चीजों को समझते हैं और खुद ही रोटेट करते रहता है जॉब बाय जॉब। आज मैंने किया, कल तू करेगा, परसों तू करेगा, सो कि चेक भी बनता रहे जो आपने ऑडिट में पढ़ा होगा। टीम मेंबर्स ये जो है ये खुद ही सभी के वेकेशंस वगैरह प्लान करेंगे, कोई एब्सेंट है तो उसकी जगह खुद ले लेंगे, etcetera etcetera. At the same time अगर हम ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हैं सभी लोगों पे कि सभी मेंबर्स पे, उनके ऊपर कोई नहीं, सब इक्वल है, फ्लैटर लेवल ऑर्गेनाइजेशन उसको बोलते हैं हम, फ्लैटर ऑर्गेनाइजेशन, तो वहां पे लोअर लेवल एम्प्लॉयज को हम डिसीजन मेकिंग पावर दे रहे हैं, जिस वजह से उनका परफॉर्मेंस अच्छा आता है, जिस वजह से हम उनका you can say काफी अच्छे तरीके से चीजों को टेक केयर कर सकते हैं, प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होती है कम से कम थर्टी परसेंट से लगभग, और सब्सटैंशियल इंक्रीज होती है क्वालिटी में। कॉस्ट बहुत कम हो जाता है क्योंकि सुपरवाइजर की जरूरत नहीं है, फ्लैटर ऑर्गेनाइजेशंस हो जाते हैं अभी। एट द सेम टाइम हमने ओएम के अंदर में फिर रिमेंबर हमने देखा था flexible manufacturing cells. So manufacturing companies के अंदर में जब तक हम ये दोनों को साथ में इंप्लीमेंट नहीं करते तब तक ये फेल हो सकता है, ये मैसअप हो सकता है, बट सेम कंसेप्ट वहां पे फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग का भी हमने देखा हुआ है। ये सब चीजें सेल्फ मैनेजिंग टीम्स को करने के लिए सिर्फ कंसेप्ट समझना जरूरी नहीं है, इसका practical training type of organisation to organisation देखना समझना बहुत ज्यादा नेसेसरी है। जल्दबाजी में चीजें करोगे तो काम होगा नहीं। पे फॉर परफॉर्मेंस जैसे ही इंक्रीज होता है एम्प्लॉय प्रोडक्टिविटी वैसे ही उसको परफॉर्मेंस का बोनस देना चाहिए, बट बोनस कैसे देना, कब देना, और ये आपस में ही हम बोनस दे रहे हैं एक दूसरे को, कोई ऊपर नहीं बैठा हुआ इंसान, सुपरवाइजर नहीं है, तो इसके लिए इसको डिफाइन प्रॉपरली करना चाहिए और कैसे डिफाइन करना चाहिए, कब ये अचीव होगा, क्या बोनस देना चाहिए, इसके ऊपर भी काफी अच्छा डिस्कशन करके इसको फाइनलाइज करना चाहिए।